Hey guys, welcome to Success key 98। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे general science के इस क्लास में जो कि है पार्ट 17। और हम देखने जा रहे हैं, जी हाँ, सामान्य विज्ञान से कुछ ऐसे सवाल जो कि आपके एग्जाम ग्रुप डी और ALP के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जिन बच्चों का आज एग्जाम हुआ है वो प्लीज़ शेयर करें अपने क्वेश्चंस को हमारे साइट्स पर आकर, ठीक है। और आप यहाँ पे ज़रूर फेसबुक पे भी हमारे जो साथ जो बच्चे जुड़े हुए हैं और जिनका एग्ज़ाम है आज, वो ज़रूर एक बार क्वेश्चंस को शेयर करें कि किस तरह का क्वेश्चन आया है और कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए आज हम क्विज शुरू करते हैं, क्योंकि और भी एग्ज़ाम है अभी जिन बच्चों का, वो बच्चे प्लीज़ हमारे साथ क्विज में बने रहिए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जी हाँ, यहाँ के क्वेश्चन आए हुए हैं एग्ज़ाम में, इसलिए क्वेश्चन को रिपीट किया जा रहा है आप सभी के लिए। और प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन बहुत रिपीट कर रहे हैं एग्ज़ाम में, तो आप सभी पूरी क्वेश्चन के सिनारियो को जरूर देखिएगा। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। और देखिए, जिन बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल के आइकन को दबा लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन उनको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए आज का क्विज देखते हैं। तो ये रहा आज का पहला सवाल कि कार्बन के एक परमाणु में छः प्रोटॉन होते हैं, इसकी द्रव्यमान संख्या बारह होती है। तो कार्बन के परमाणु में कितने न्यूट्रॉन होती हैं? तो न्यूट्रॉन की संख्या बतानी है। An atom of a carbon has six proton, its mass is twelve and how many neutron are there in the carbon atoms. चलिए, तो अगर आपको आंसर पता है तो इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में जाके जरूर आंसर अपने कमेंट कीजिएगा और पूरे क्यूज़ में बने रहिएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जितने भी अभी तक के लाइफ साइंस से लेकर और general science की क्लासेस में दी जा रही हैं आपको, ये सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे जा रहे हैं ऐसे सवाल, ठीक है। तो इसका आंसर बताइए अगर आपको पता है तो। और जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़ रहे हैं वो प्लीज़ सक्सेस की 98, जी हाँ, सक्सेस की 98 डॉट इन पर जाकर अपने PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से, ठीक है। और वहाँ पे सारे के सारे PDF अवेलेबल की कराए जा रहे हैं आप सभी के एग्ज़ाम के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर एक बार जाकर चेक कीजिएगा इस वेबसाइट पे। और जी जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं टेस्ट सीरीज के लिए, तो वो सक्सेस की, जी हाँ, सक्सेस की ninety eight dot O R G पर जाकर टेस्ट को परचेज कर सकते हैं मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, वो भी सेवन टेस्ट अवेलेबल हैं, ठीक है। तो सात टेस्ट हैं नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, तो आप इस टेस्ट को ज़रूर दें ताकि ये आपकी क्षमता बताएगा कि आप कितने कैपेबल हो अपने एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं इसी के साथ। ये आंसर है बच्चे इट्स सी, जी हाँ, सॉरी इट्स बी, सिक्स, छः होते हैं न्यूट्रॉन की संख्या कार्बन में, ठीक है, जिसमें कि छः प्रोटॉन होते हैं और छः न्यूट्रॉन होते हैं। और इसके जो मास होता है यानी कि द्रव्यमान कहते हैं, वो होता है बारह किसी भी कार्बन एलिमेंट में, एटम में। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से आम घरेलू उपयोग में की गई वस्तुएं और वस्तु बिस्फेनोल, ठीक है, यानी कि ए बिस्फेनॉल यानी कि ए बी पी ए, ठीक है, ए बी पी ए निर्मुक्त करती है, जो कि अंततः स्रावी विदारक है और मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी है। Out of the following which which one of the common household products items are released the bisphenol which is disinfection and the harmful for the human health. चलिए, तो ये कौन सा ऐसा तत्व है जो घर की वस्तुओं में हम लोग रोज यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं स्टील की बर्तन, प्लास्टिक के कॉफ़ी मग, एल्युमिनियम के बर्तन या प्लास्टिक के में जल संग्रह करने वाले बोतल। तो कौन सा इसमें ऐसा तत्व है जो वस्तु है जिसका हम उपयोग कर रहे हैं वो हमारे लिए मनुष्य हेल्थ यानी मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। तो ऑप्शन सामने है, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, आंसर कमेंट जाके। ये क्वेश्चन नंबर टू है, इसका आंसर है बच्चे इट्स डी, प्लास्टिक के जल संग्रह वाले बोतल। जी हाँ, जिस बोतल में अगर प्लास्टिक वाले बोतल्स में आप पानी पीते हैं तो पीना बंद कर दें, क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हार्मफुल होने जा रहा है, ठीक है। वैसे भी प्लास्टिक में रखी हुई चीज़ों को खाना नहीं चाहिए, और जो भी हम बोतल का यूज़ करते हैं घर में पानी पीने के लिए, ठीक है, तो उससे अच्छा है कि आप स्टील या फिर तांबे का जग ले लें, उसमें पानी पिया करें, तो आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा और साथ ही साथ जल की आपूर्ति भी आपके शरीर में सही होगी। और प्लास्टिक की जो मग हो, होते हैं या फिर प्लास्टिक के जो भी आपके बोतल होते हैं, ये हानिकारक है। चलिए अगला सवाल है कि नाइट्रोजन के निम्नलिखित ऑक्साइडों में से कौन सा एक नाइट्रिक अम्ल के एनहाइड्रेट के रूप में माना जा रहा है या माना जाता है, ठीक है। तो which of the following oxide of nitrogen is known as the anhydride. जी हाँ, एनहाइड्रेट ऑफ नाइट्रिक एसिड। चलिए, तो ऑप्शंस आपके सामने है और जल्दी से जल्दी नीचे जाकर आप कमेंट कर सकते हैं इसके आंसर। जी हाँ, मैं चाहता हूं कि इसके आंसर आप सभी कमेंट करें, क्योंकि देखो ये रसायन रसायन विज्ञान से है क्वेश्चन ये, तो ज़रूर इसका आंसर आप, मैं चाहूँगा कि कमेंट करें। चलिए फटाफट आंसर नीचे 10 सेकेंड का टाइम दिया है मैंने आपको, तो आंसर ज़रूर इसके कमेंट कीजिएगा आप सभी। और इसका मैं एक फिगर भी आपको क्रिएट कर देता हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है आपके एग्जाम में। तो इसका कुछ स्ट्रक्चर ऐसे बनेगा, देखिए ऑक्सीजन के जो एलिमेंट है वो है दो, ठीक है, तो ये जो सॉरी ऑक्सीजन के जो एलिमेंट है वो है पाँच, क्योंकि इसका आंसर है सी, ठीक है, और इसके एलिमेंट बनेंगे पाँच, और इसके बॉन्डिंग जो बनेगी कुछ इस तरह की बनेगी।
ये देखिए, ये कुछ इस तरह की इसकी बॉन्डिंग बनेगी, तो इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये बॉन्डिंग का भी ये ऐसे स्ट्रक्चर बना के ये पूछ सकता है कि ये किसका फिगर है, ठीक है। एन टू ओ फाइव का फिगर है ये, और ये एक तरह का बॉन्डिंग है जिसमें कि ऑक्सीजन की जो एलिमेंट है वो पाँच है और नाइट्रोजन कितना है तो ये है दो, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, तो ये है नाइट्रिक एसिड। जी हाँ, एनहाइड्रेट ऑफ नाइट्रिक एसिड, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है? ये इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, इसलिए इसको नोट कीजिएगा। ये थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक बेकिंग सोडा का, जी हाँ बेकिंग सोडा आप लोग घर में भी यूज करते हैं। Which of the following is the chemical name of the baking soda? Baking soda का रासायनिक नाम बताना है यहाँ पर, तो नीचे जरूर जाके आंसर कमेंट करते रहिएगा और क्यूज में पूरा बने रहिएगा। टोटल 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आते हैं आपके लिए पर डे। और देखिए इसका आंसर है इट्स सी पोटेशियम बाइकार्बोनेट। जी हाँ, पोटेशियम, इसको हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहा जाता है। अगर इस नाम से अगर आपका क्वेश्चन पूछा जाए तो बिल्कुल ही घबराने का जरूरत नहीं है, वहाँ पे आप इसको बेकिंग सोडा का ही फॉर्म समझेंगे, ठीक है। ये एक रासायनिक नाम है इसका बेकिंग सोडे का। चलिए अगला सवाल है कि किसी तारे की दीप्ति किस पर निर्भर करती है? उसकी ब्राइटनेस, दीप्ति यानी कि उसकी उजाला जो होता है, प्रकाश जो देता है। ये फिजिक्स साइंस से क्वेश्चन है कि किसी भी तारे की जो ब्राइटनेस होती है वो किस पे डिपेंड करती है, किस पे निर्भर करती है? केवल उसके आमाप और तापमान पर, या केवल उसके आमाप और पृथ्वी की दूरी पर, या उसके आमाप तापमान और द्रव्यमान पर, या फिर उसके आमाप तापमान और पृथ्वी की। चलिए तो आंसर नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। What does the brightness of the star depend on? Most important question है ये भी, और ये क्वेश्चन आपके रेलवे में पूछा गया है 2016 में। जी हाँ, इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इसलिए इसका आंसर मैं बता दूं। इसका आंसर बच्चे इट्स बी, जो कि होगा the size and the distance from the earth. किसी भी तारे का जो ब्राइटनेस होता है वो किस पे डिपेंड करता है कि वो पृथ्वी से कितनी दूरी पर है और उसकी साइज मैटर करता है, ठीक है। कितना बड़ा है, अगर बहुत बड़ा तारा है तो ज़्यादा चमकीला दिखेगा और दूर है तो छोटा भी दिखाई देगा, इसलिए इस पर डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, जब किसी ठोस को गर्म करने पर वह सीधे ही गैस में परिवर्तित हो जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? संघनन, वाष्पीकरण, ऊर्ध्वपातन या विसरण। चलिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आईबी में पूछा गया है सवाल। जी हाँ, आईबी 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि when a heating concert it change directly into the gas then the what is the process of process called. जल्दी फटाफट आंसर कीजिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन है आपको क्यूज में करने हैं। और जो भी बच्चे देख रहे हैं उनका एग्जाम है अगर इस चीज़ का ग्रुप डी और एलपी का, तो ये नोट कर लें क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ऐसे, ठीक है। तो आंसर है बच्चे इट्स सी, उसके ऊर्ध्वापातन यानी कि उसके डिफ्लेक्शन पर ये प्रक्रिया होती है, ठीक है। इस प्रक्रिया को कहते हैं हम यूवी डिफ्लेक्शन यानी कि ऊर्ध्वापातन। चलिए अगला हमारा सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक भाप अंगार गैस है। अंगार जिसमें कि आपने देखा होगा कहीं ट्रेन वगैरह में उसमें से अंगार फेंकते हैं यानी धुआं फेंकता है, वो उससे कोयले से चलाया जाता है। तो इसमें से भाप अंगार गैस को क्या कहते हैं, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड हाइड्रोजन का मिश्रण होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिश्रण होता है, या कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प का मिश्रण होता है, या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड और जल वाष्प का मिश्रण होता है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम एसएससी सीजीएल में पूछा जा चुका है, तो इसको भी नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए तो इसका आंसर मैं बताता हूँ। इसका आंसर है इट्स ए कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का वो मिश्रण होता है। जी हाँ, mixture of the carbon monoxide and the hydrogen, okay, जो एक भाप अंगार गैस होता है। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी एक संचित ऊर्जा नहीं है। नोट कीजिएगा, ये क्वेश्चन आपको घुमाकर ऐसे ही पूछेगा कि ऊर्जा नहीं है। बहुत लोग सोचेंगे एक संचित ऊर्जा है और वहां पे गलत आंसर करके आ जाएंगे, इसलिए इन सब चीज़ों का ध्यान रखें। और ये सारी चीज़ें आप सभी को यहाँ पे इसलिए ही बताई जाती है क्योंकि क्वेश्चन का जो पैटर्न होता है हर साल कुछ ना कुछ चेंज होता है हर किसी एग्जाम में, तो हो सकता है कि क्वेश्चन घुमाकर पूछे। तो which one of the following is not a stored energy, तो आंसर है बच्चे इट्स ए न्यूक्लियर एनर्जी को कभी भी उसको संचित करके यानी कि स्टोर करके नहीं रखा जा सकता है। जी हाँ, चलिए अगला हमारा सवाल है, निम्नलिखित में से फैलेरिया रोग का रोगवाहक कौन सा है। ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो अभी मानसून जो चल रहा है, मौसम जो चल रहा है अभी बरसात का है और इस तरह के रोग होना जायज़ है, तो थोड़ा बच के रहें क्योंकि एग्ज़ाम है बहुत सारे आपके एक दिसंबर जनवरी तक, तो थोड़ा सा अपने आप को सुरक्षित भी रखें इन सब चीज़ों से, ठीक है। तो आंसर बताइए आपको क्या होगा, which one of the following is the hepatitis of the filaria, the Anopheles, Aedes aegypti, tsetse fly यानी कि सेट्सी मक्खी मक्खी कहते हैं इसको, या इनमें कोई नहीं, या फिर मच्छर और मक्खियाँ, ठीक है, mosquito and the bear, not deer, it's a bear flies, ठीक है, जिसको मक्खियाँ ही एक तरह का मक्खी का प्रकार है ये, ठीक है। तो चलिए आंसर कीजिए फटाफट, अगर आपको आंसर पता है तो। फलेरिया जो रोग होता है वो होता है बच्चे मच्छर और मक्खियों की वजह से। जी हाँ, इसको नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ये हर कोई जानता है वैसे तो। चलिए, निम्नलिखित में से चिकनगुनिया रोग का रोगवाहक कौन सा है? देखिए ये चिकनगुनिया जो रोग है ये थोड़ा सा करंट से भी है, क्योंकि देखो अभी बहुत सारे जो इश्यूज आए हैं, कुछ न्यूज़ आई हैं जो कि झारखंड में पाई जा रही हैं। इसका चिकनगुनिया का बहुत ज़्यादा प्रकोप हो रहा है अभी, वहाँ पे बहुत लोगों की अभी कल डेथ हो चुकी है, मृत्यु हुई है इस रोग के चलते। तो इसका क्वेश्चन बनता है एग्जाम में ज़रूर, ठीक है। तो which of the following is the incidence of the chikungunya disease. चलिए, तो options are Anopheles, Aedes aegypti, tsetse मक्खी या फिर खटमल, यानी कि जो कॉकरोच होते हैं उसको खटमल लिख दिया है यहाँ पे। चलिए, तो आंसर है बच्चे इट्स बी एडीज एजिप्टी। जी हाँ, इनके चलते चिकनगुनिया का जो है रोग वो डिजीज वाहक होता है, यानी कि वो संचलन में आता है। जी हाँ, चलिए अगला हमारा सवाल है कि निम्नलिखित में से मलेरिया रोग, अब देखो चिकनगुनिया और मलेरिया दोनों अलग चीज़ें हैं, लेकिन दोनों में ही क्या होता है, फीवर बहुत तेज आता है, ठीक है। इसका लक्षण है कि फीवर बहुत तेज आता है और इसका रोगवाहक कौन है ये बताना है। तो इसका रोगवाहक है बच्चे एनोफिलीज। जी हाँ, एनोफिलीज एक तरह का मच्छर भी होता है, इसके काटने से मलेरिया रोग हो सकता है। चलिए अगला सवाल है, ऐसा पहला देश कौन सा है जिसने माता से शिशु एड्स संवहन को रोक दिया था? जी हाँ, ऐसे कंट्री का नाम बताना है जहाँ पे एक मदर को एड्स है और उसके बच्चे को एड्स नहीं हुआ। ऐसा कौन सा ऐसा देश है और ऐसा वहाँ पे इसके लिए रोकथाम के लिए एक कार्य चलाया गया है वहाँ के डॉक्टरों द्वारा। तो उन्होंने ऐसा किया है कि जो मदर को एड्स था उनके बच्चे में वो नहीं आ पाया है, ठीक है। जो कि एड्स जो है एक अनुवांशिकी रोग भी हो सकता है, अगर माता-पिता को है तो उसके होने वाले जो बच्चे हैं, शिशु है, नवजात शिशु, उसको भी हो सकता है, क्योंकि ये ज़्यादातर जो रोग है ये फैलता है ब्लड के कांटेक्ट में आने से, ठीक है। 99.9% चांसेस होते हैं एड्स का फैलना थ्रू ब्लड, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा और इससे अवेयर रहिएगा, क्योंकि किसी भी अगर आप हॉस्पिटल में जाते हैं तो यूज्ड किए हुए इंजेक्शन से आप कभी इंजेक्शन किसी को दे ना लेने दें, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का केयर कीजिएगा थोड़ा। चलिए, तो आंसर इसका बताइए आप, which is the first country the prevent in the infant AIDS from the mother. तो आंसर है बच्चे इट्स क्यूबा। जी हाँ, क्यूबा है ऐसा स्टेट, यानी कि जो कंट्री है क्यूबा, वो वहाँ पे ऐसा किया जा चुका है। चलिए, वहाँ के डॉक्टर्स के द्वारा।
अगला सवाल है कि अर्जुन वृक्ष की छाल किस रोग के उपचार के लिए किया यूज किया जाता है? द अर्जुना ट्रीज, एक अर्जुन ट्री करके है, पेड़ है एक तरह का ये, इसका उपयोग किस रोग के उपचार में किया जाता है? चर्म रोग यानी कि स्किन डिजीज, मस्तिष्क ब्रेन डिजीज, या फिर हृदय रोग यानी कि हार्ट डिजीज, या फिर उदर रोग यानी कि एब्डोमिनल डिजीज। तो किस रोग को उपचार करने के लिए इस वृक्ष के छाल का उपयोग किया जाता है? तो जल्दी से फटाफट इसका आंसर कीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर। चलिए तो इसका आंसर मैं बताने जा रहा हूं अब। और देखिए जो भी बच्चे अभी नए जुड़ रहे हैं ना, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल ना भूलें सब्सक्राइब करना, और साथ ही साथ बेल के आइकन को भी दबाना ना भूलें। और हाँ, मैं तो कहूँगा देखो टेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी है एग्ज़ाम के लिए, तो टेस्ट दोगे तभी आप समझ पाओगे कि आप एग्ज़ाम के काबिल हो या नहीं, ठीक है। तो टेस्ट देने के लिए आप क्या करोगे, सक्सेस की, देखिए जो भी बच्चे अभी जुड़ रहे हैं उन सभी को बता दूं, Success key98 dot O R G पर जाकर, इस लिंक पे जाकर आप टेस्ट परचेज कर सकते हो मात्र 99 रुपीज़ में। जी हाँ, याद रखिएगा, सिर्फ 99 रुपये में आपको 7 टेस्ट जो कि आपके ग्रुप डी और एल पी दोनों का टेस्ट मिलेगा यहाँ पे आपको देने को, ठीक है। तो ज़रूर एक बार परचेज करके आप टेस्ट दें। चलिए अगला सवाल हमारा है जो है, इसका आंसर है वो है बच्चे इट्स सी, हृदय रोग। जी हाँ, हार्ट डिजीज़ के लिए अर्जुन वृक्ष की छाल का हम उपयोग करते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये नोट कर लीजिएगा इसे। विश्व में सबसे पहले किस अंग का प्रत्यारोपण यानी कि ट्रांसप्लांट किया गया है? कौन से बॉडी का ऐसा पार्ट है, यानी कि हार्ट, किडनी, यकृत या फेफड़ा, ये चारों ऑप्शंस हैं। इसमें सबसे पहला ट्रांसप्लांट किया गया है किसी बॉडी का, तो कौन सा है ये अंग, ठीक है। यानी कि किसी एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य में इस चीज़ को ट्रांसप्लांट किया गया है और वो वर्क कर रहा है करेक्टली, ओके। चलिए तो आंसर है बच्चे इट्स बी, किडनी. जी हाँ, किडनी ही एक ऐसा अंग है जिसको सबसे पहले ट्रांसप्लांट करने का यानी कि प्रत्यारोपण किया गया है और वो संभव हुआ है, ओके। अगला सवाल है कि इनमें से वसा में से कौन सा विटामिन विलय नहीं होता है? फिर देखिए ये क्वेश्चन नहीं होता है बोल रहा है, ठीक है, विटामिन विलय मत कर दीजिएगा। इसमें जो विटामिन बी होता है ऐसा जो कि हमारे वसा में यानी फैट में घुलता नहीं है, ठीक है। बाकी विटामिन ए, ई और के तीनों ही ऐसे वर्क करते हैं हमारे बॉडी में कि जो फैट्स में जाकर वो मिल जाते हैं, पर vitamin B is the not the vitamin the merge in the fat, okay. चलिए नेक्स्ट है, मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं? How many cells are there in the human heart. चलिए ये क्वेश्चन मैं आपको लाइफ साइंस की क्लास में बहुत बार दे चुका हूँ। कारण इसलिए है क्योंकि ये क्वेश्चन हर साल एक बार पूछा ही जाता है, क्योंकि ये हार्ट से है, हृदय से है रिलेटेड, तो ये क्वेश्चन एक ना एक बार कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो नोट कीजिएगा, अभी रेलवे के बहुत सारे एग्जाम हैं ठीक है। तो जो भी बच्चे जुड़े हुए हैं हम लोगों से, वो इन सब क्वेश्चंस को भी नोट करेंगे, और जो क्वेश्चन बताया जाता है यहाँ पे कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है उसको ज़रूर एक बार नोट कर लिया करें आप सभी, ठीक है। तो आंसर है बच्चे चार, ठीक है, यानी कि फोर, फोर, फोर स्लॉट होते हैं बॉडी में, सॉरी हार्ट में, जो कि किसी भी ह्यूमन हार्ट में चार इसके कक्ष होते हैं, चार पार्ट होता है, ठीक है। किसी परमाणु की परम, परमाणु संख्या Z और द्रव्यमान संख्या A है तो उनमें से इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या है? If there is a atoms atomic number Z and the mass number A, then the number of the electron in it is. चलिए ये बताना है, इंपॉर्टेंट है। It's a vibe, जी हाँ सही बताया, इट्स अ वाइब, आंसर बिल्कुल सही है आपका डी, जी हाँ। चलिए अगला सवाल है the law of the reflection. देखो ये भौतिकी विज्ञान का क्वेश्चन है, ठीक है, रिफ्लेक्शन वगैरह जो पढ़ने हैं हमें मिरर में पढ़ना है, ठीक है, और लेंस में भी पढ़ना है। तो बताइए कि प्रतिबिंब के कानून यानी कि लॉ, ठीक है, the law of the reflection are for किसके लिए होता है? अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, विमान दर्पण या इनमें सभी के लिए। तो देखो जो रिफ्लेक्शन जो होता है वो कॉन्केव यानी कि अवतल दर्पण में भी होता है, उत्तल दर्पण में भी होता है, और जो प्लेन मिरर होता है यानी कि ये प्लेन को विमान यहाँ कन्वर्ट कर दिया है, जो समतल दर्पण होता है, ठीक है, समतल दर्पण होता है जो, ठीक है, उसमें भी रिफ्लेक्शन होता है। तो इसका आंसर है बच्चे इट्स डी, जी हाँ, सभी प्रतिबिंब के सतह पर इसका होता है रिफ्लेक्शन। जब का ये जो प्रतिबिंब है, ये लॉ है, ये रिफ्लेक्शन का, ये सभी पे होता है। अगला सवाल देख लेते हैं, a well cut diamond appear bright because of, एक अच्छी तरह से कटा हुआ हीरा चमकदार दिखाई देता है due to the total internal reflection. जी हाँ, आंसर बिल्कुल सही है बी आपका। तो टोटल इंटरनल, कुल आंतरिक प्रतिबिंब जो भी बनता है, मैंने इस चीज़ को डिफाइन भी किया है एक आ, फिगर के थ्रू पिछले आ, कुछ क्लासेस में, उस पिछले क्लासेस को जरूर देखा करें आप, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ जानकारी मिलती है यहाँ से हर क्लास से, ठीक है। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो भी बनता है, ठीक है, ये जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो भी बनेगा वो आपका आ, किसी भी हीरा या फिर किसी भी शीशे को काटो आप और उसका अगर चमकदार पार्ट जो होता है ना वो सबसे ज़्यादा चमकीला दिखाई देगा, उसके कारण, किसके कारण, तो कुल आंतरिक प्रतिबिंब के कारण, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, the refractive index of the given piece of the transparent quartz is greatest for, पारदर्शी क्वार्ट्ज के लिए टुकड़े की अपवर्तक सूचकांक सबसे बड़ी है। चलिए ये कौन सा लाइट है, बैगनी प्रकाश, पीला प्रकाश, ग्रीन प्रकाश या ब्लू प्रकाश, ठीक है। तो सबसे पारदर्शी क्वार्ट्ज के लिए दिए गए टुकड़े की आवर्तक सूचकांक, the refractive index of the given piece of the transparent quartz is the greatest for violet. जी हाँ, बैंगनी जो कलर होता है यानी कि पर्पल जो कलर होता है उसके लिए है। चलिए आंसर बिल्कुल सही है आपका। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ओ, सवाल यहाँ पे अब ख़त्म हो चुका है। तो देखिए हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही साथ आप सभी को ये बता दें कि क्यूज़ में कल फिर से लेकर आएंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हो सकता है कि आज के एग्जाम के जो नाइन्थ ऑफ अगस्त के एग्जाम के जो क्वेश्चन हो उनसे रिलेटेड क्वेश्चन हम लेकर आए जीएस में आपके लिए। तो पूरे क्यूज़ को कल देखिएगा हमारे साथ। और जो भी बच्चे का एग्ज़ाम है अगला जो भी एलपी का, उन सभी को ऑल द बेस्ट। और चैनल पर ज़रूर जाके सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और टेस्ट ज़रूर देना शुरू कर दीजिएगा क्योंकि अब टाइम नहीं है। और तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे कल। Bye bye.